Welcome back to my channel Pinky's Cooking Pathshala में आपका स्वागत है। तो काफ़ी दिनों बाद मैंने ये बनाई है Prawn Curry, जो कि बहुत ही यमी एंड टेस्टी बनी थी। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट से कि क्या इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। तो यहाँ पे देखिए ये प्रॉन्स मैंने लिए हैं, 250 ग्राम्स ये प्रॉन्स हैं। इसको अच्छे से छील लिया है और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें चार बड़े चम्मच मैंने ऑयल लिया है। ऑयल आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और Prawn Curry ये बहुत ही टेस्टी लगती है। ये रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिए, डेफिनेटली आपको ये पसंद आएगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून अदरक लहसुन और धनिया मैंने साथ ही में पीस लिया था, तो ये पेस्ट मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और साथ ही में मैंने हाफ टेबल स्पून ज़ीरा भी इसमें ऐड कर दिया था, पेस्ट बना लिया था। और अभी देखिए हम इसे भून लेंगे तीन से चार मिनट तक अच्छे से, ताकि इसका जो कच्चापन है ये निकल जाए। तो यहाँ पे हमारा अच्छे से जो अदरक लहसुन है ये भुन चुका है। तो हम यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लेंगे जिसे हम बारीक कट कर लिया है मैंने, देख लीजिए आप। तो इसे हम कुक करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए ये इसे भी तीन से चार मिनट लगेंगे कुक होने में। मैंने धीमी आंच पे ही इसे कुक किया है। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा प्याज है बहुत अच्छे से पक चुका है। तो ये मसाले मैंने लिए हैं, नमक, गरम मसाला, देगी मिर्च, नॉर्मल मिर्च, धनिया पाउडर और हल्दी। तो ये मैंने ऐड किया है। इसे हम चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। जैसे हम ये ड्राई मसालाज ऐड करते हैं तो हम इसमें एक छोटे साइज़ का टमाटो ऐड करेंगे। ज़्यादा बड़ा टमाटर अगर हम ऐड करेंगे तो ये खट्टी लगेंगी। अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप एक मीडियम साइज़ का टमाटर ले सकते हैं, बट मैं छोटा टमाटर लिया है और तीन हरी मिर्चें मैंने ऐड की हैं। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसे हम कुक कर लेंगे जब तक हमारे टमाटर कुक होंगे। दो मिनट का टाइम इसमें लगेगा, तो हम इसे ढककर कुक कर लेते हैं। दो मिनट के अंदर अंदर ही हमारे जो टमाटर है ये देखिए आप अच्छे से गल जाएंगे। तो जो टमाटर हैं वो अच्छे से पक चुके हैं, देख लीजिए। हम इसे अच्छे से चला लेंगे, देख लेते हैं हमारी सब्ज़ी जो है नीचे से मसाला लगा तो नहीं है। अगर आप चाहते हैं, अब अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नीचे से सब्ज़ी लग रही है, मसाला लग रहा है, तो थोड़ा सा पानी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये अच्छे से तीन से चार पानी से प्रॉन्स वॉश करने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है झींगे। ये मीडियम साइज़ के झींगे हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं। तो देखिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो मसाला है इसमें बहुत अच्छे से कोट हो जाए। यहाँ पे हम ग्रेवी वाला बना रहे हैं, करी बना रहे हैं, Prawn Curry. एक्चुअली मैं बनाने तो वाले ड्राई ही थी मसाला प्रॉन्स, पर यहाँ पे मेरे साथ एक डिज़ास्टर हो गया कि जो मैं वीडियो मैं बना रही थी वो मेरा सेव ही नहीं हो पा रहा था। तीन से चार बार मैंने ट्राई किया, बट चलिए करी में ही हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आधा ग्लास मैंने पानी इसमें ऐड कर दिया है। ये करी भी बहुत ही यमी थी। तो यहाँ पे हम इसे सात से आठ मिनट के लिए ढककर कुक करेंगे और हमारी डिलीशियस सी Prawn Curry है ये रेडी हो जाएगी। अगर आपको मसाला प्रॉन्स बनाने हैं तो आप इसका सारा पानी सुखा दीजिए तो ये देखिए हमारी करी बहुत ही अच्छी सी रेडी हो चुकी है। Thanks for watching, bye bye and take.